ओम शांति। आज 4 मई 2024 है। बाबा हम सब बच्चों के खाते को बढ़ाने के लिए कई विधियां बताते हैं। सुख के खाते, दुआओं के खाते, ज्ञान के खाते। आज का Slogan विशेष रूप से सुख के खाते को बढ़ाने के लिए विधि बता रहे हैं। आइए सुनते हैं आज का Slogan. सुख के खाते को जमा करने के लिए मर्यादा पूर्वक दिल से सबको सुख दो। इस पुरुषोत्तम युग में बाबा ने आकर के हम सब बच्चों को मर्यादा पुरुषोत्तम बनाने की शिक्षा दे रहे हैं, पढ़ाई पढ़ा रहे हैं। और मर्यादा पुरुषोत्तम वो है जो हर मर्यादा के अंदर, हर मर्यादा के लकीर के अंदर रहते हो। संकल्पों की मर्यादा, वृत्ति, दृष्टि, कृति की मर्यादा, वाणी की मर्यादा। और बाबा ने हर छोटी-छोटी बात की मर्यादा हम बच्चों को सिखाया हुआ है। तो सुख का खाता जमा होती जाए, बढ़ती जाए, उसके लिए बाबा ने कहा है सुख दो और सुख लो। क्योंकि सुख देना, दुआ देना या कोई भी चीज़ हम देते हैं सूक्ष्म रूप से भी, तो उसके रिटर्न में हमें अवश्य मिलता है। फॉर्मूला ही यही है, देना माना लेना। तो सुख देना ये बहुत इम्पोर्टेंट है, लेकिन उससे इम्पोर्टेंट बात यही है कि सुख हम किसके आधार से दे रहे हैं, मर्यादा के आधार से या मर्यादा के विपरीत जा कर के। क्योंकि दुनिया के अंदर ऐसे कई मनुष्य आत्माएं हैं जो जन्मते ही उनके अंदर बहुत विशेषताएं भरी हुई है, गुणवान है, पवित्रता भी अपनाते हैं, पवित्रता की धारणा को अपनाते हुए अपना जीवन व्यतीत कर रहे हैं। लेकिन बाबा ने कहा हुआ है कैसे भी आत्माएं गुणवान ही क्यों ना हो, विशेष आत्माएं ही क्यों ना हो, पवित्र जीवन भी जी रहे हो, लेकिन उनका जो विशेषताएं है, गुण है, उनका एक का एक गुना है, बस वही बढ़ेगा। क्योंकि वे अपने हिसाब से, अपने मन मत से, पर मत से पवित्र बने हैं, विशेषता संपन्न बने हैं, गुणवान बने हैं। लेकिन हम जो आत्माएं बाबा के बच्चे बने हैं, बाबा के श्रीमत अनुसार हम पवित्रता की धारणा कर रहे हैं, गुणवान बने हैं, और इसीलिए एक का 100 गुना बन जाता है।
इसलिए हम बच्चों का महत्व है। तो बाबा का श्रीमत माना बाबा की मर्यादा है। तो मर्यादा का बहुत बड़ा महत्व है, ईश्वरीय मर्यादाओं का। तो सुख देना, लोग बहुत सुख देते हैं लेकिन खाता उतना बढ़ता नहीं है। उनको लगता है सुख दिया और खाता बढ़ गया, लेकिन नहीं, क्योंकि वो मर्यादा के अंतर्गत सुख नहीं दिया। हम सुख देते हैं बाबा के बच्चे तो मर्यादा के अंदर रह कर के सुख देते हैं तो उसका सौ गुना बढ़ जाता है। क्योंकि कई आत्माओं की कई इच्छाएं, कई चाहना है और उस इच्छा चाहना की बहुत ही गलत वृत्ति है उसके अंदर। अब उस गलत वृत्ति वाली इच्छाओं और चाहनाओं को हम पूरा करते हैं तो उनको सुख मिलता है, लेकिन वो गलत वृत्ति वाली इच्छाएं हैं तो ये मर्यादा के अंदर नहीं आते हैं। इसलिए हम यदि उनको सुख देने के हिसाब से हम सुख देते हैं तो हमारा खाता उल्टा पड़ जाता है। इसलिए मर्यादा के अंदर रह कर के सुख दे, ये बहुत इम्पोर्टेंट है। इसलिए दुनिया में यही गाया जाता है, भगवान की गत मत न्यारी, भगवान की विधि और सिद्धि भी न्यारी है। तो इन मर्यादाओं को समझ करके, स्मृति में रख करके हर आत्मा को सुख दे तो सुख का खाता हम आत्माओं के अंदर बढ़ता जाएगा। ओम शांति।